हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. आज हम बनाने वाले हैं बिल्कुल बाज़ार के स्टाइल में बर्गर। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमने दो टमाटर लिया है, उसे हमने गोल गोल आकार में काट लिया और एक खीरा उसे भी छील के हमने काट लिया है। यहाँ पे हमने ऑर्गेनो और साथ साथ चिली फ्लैग और थोड़ा सा बंदा गोभी उसे भी हमने चॉप कर लिया है। और यहाँ हमने टमाटो केचप लिया है और साथ साथ आप इस यहाँ ग्रीन ग्रीन चटनी या फिर ग्रीन सॉस भी ले सकते हैं। तो चलिए सारा प्रोसेस इसकी शुरुआत करते हैं। ये हमारी सारी इंग्रेडिएंट्स, इसके साथ साथ और भी हमने कुछ कुछ लिया है, जैसे कि हमने टिक्की बनाने के लिए आलू आलू में हमने पहले सबसे पहले थोड़ा सूजी और साथ साथ थोड़ा कॉर्नफ्लोर डालेंगे। कॉर्नफ्लोर नहीं हो तो इसके जगह पे आप मैदे का भी यूज कर सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक, नमक हमें थोड़ा ही डालनी है। अब हम इसमें चिली फ्लैग या फिर ये ना हो तो आप सिंपल मिर्च भी डाल सकते हैं, पाउडर वाली। हमें मिर्च ज़्यादा नहीं डालनी, बस थोड़ा ही डालनी, बस टेस्ट आने के लिए। अब हम इसे अच्छी तरीके से सारे को मिक्स कर लेंगे। पहले तो इसे अच्छी तरीके से चूर लें, अगर ज़रूरत पड़े तो थोड़ा पानी भी दे सकते हैं, नहीं पड़े तो बस इस तरीके से मिक्स करके इसकी डो तैयार कर ले। अब इसे हाथों पे मल मसल के इसे छोटी-छोटी लोई बना ले, बिल्कुल इस तरीके से, और थोड़ा-थोड़ा सूजी ऊपर से लगा दे। अब हमने पहले सबसे पहले एक कढ़ाई गर्म किया है। कढ़ाई जब अच्छी तरीके से गर्म हो जाए तो इसमें रिफाइन ऑयल ऐड करें। तेल अच्छी तरीके से गर्म हो जाए तभी हम इसमें टिक्की को पहले तलेंगे। अब हम इसमें सारी टिक्की एक बार में चार से पाँच तलेंगे। हमें इसे अच्छी तरीके से लाल करनी है। एक बार में चार से पाँच करके तले, सारा एक साथ में ना डालेना तो ये टूट सकती है। बिल्कुल इस तरीके से। और गैस का फ्लेम थोड़ा सा हाई कर दे, लो मीडियम हाई करते रहे बीच बीच में। अब हम इसे एक दो बार इसे पलट के अच्छी तरीके से सेक लेंगे, मतलब छान लेंगे, बिल्कुल इस तरीके से ही। देखिए ये आसानी से पलटाने लगी। बिल्कुल ये ब्राउन कलर जब आने लगे तभी इसे निकालिएगा दोनों तरफ से, अभी नहीं, बिल्कुल इस तरीके से।
हमें अब गैस का फ्लेम थोड़ा हाई कर देनी है, क्योंकि हमें इसे कुरकुरे टाइप में थोड़ा बनानी है तो इसलिए हम इसकी फ्लेम को थोड़ा हाई कर लेंगे। बार इसे पलट बीच बीच में पलटते ही रहना तो ये जल जाएगी, इसलिए बीच बीच में हमें इसे पलटते ही रहनी है। दोनों तरफ़ से अच्छी तरीके से सेक छना जाए तो ही फिर इसे निकालिएगा। हमने पूरी छानने की अच्छी तरीके से प्रोसेस दिखाई है। अब देखिए ये हमारा टिक्की बिल्कुल लाल हो ही गया है। अब हम इसे निकाल निकाल लेंगे। इसकी तेल खूब अच्छी तरीके से गाड़ ले, फिर उसके बाद इसे अच्छी तरीके से निकाल ले। इसी तरीके से सारी टिक्की को छान ले के थोड़ा थोड़ा करके। एक बार में सारी टिक्की अच्छी तरीके से छना जाए तो फिर दूसरा मतलब कि बन, अपने बन जो लाए हैं वो से थोड़ा सा फ्राई करेंगे। हमने यहाँ पे ये वाला बन लिया है, ये गोल वाली बन होती है, ये मार्केट में आसानी से मिल जाती है। अब हम इसे भी उसी तेल में छान लेंगे। बस हम इसे एक दो, बस एक मिनट में ही इसमें रखनी है और अलट पलट करते रहें। बस हो गया, अब इसे हम निकाल लेंगे। ये तुरंत ही लाल हो जाती है। लाल तो ऑलरेडी रहती है, बस इसे गर्म कर इसे इसे करना रहता है और तो इससे ज़्यादा टेस्ट आ जाता है। अब हम एक साड़ी को एक साथ छानने के बाद इसे कट, बीच से कट कर लेंगे। इसी तरीके से सारे को कट कर लेंगे एक बार। अब हम इसमें स्टफिंग करेंगे। सबसे पहले हमने काटने के बाद इसमें रेड चिल्ली सॉस ऐड लगाया है। अगर आपको ये ज़्यादा पसंद है तो इसे ज़्यादा मात्रा में लगाएँ। ऐसे तो सारे चीज़ नॉर्मल मात्रा में ही सही रहती है। अब इसमें ग्रीन चिल्ली सॉस या फिर ग्रीन चटनी जो आपके पास अवेलेबल हो, वो लगा सकते हैं। इससे स्वाद और भी दोगुनी हो जाती है। अब हम इसमें थोड़ा पत्ता गोभी पहले लगाएँगे एक साइड और ऊपर से खीरा का गार्निश करेंगे। हमें ये सबको थोड़ी पतली पतली ही काटनी है, गोल गोल, बिल्कुल इस तरीके से साथ साथ टमाटर।
और इसमें हमने जो टिक्की बनाई थी आलू की कड़कड़ी, एकदम वो वाली इसमें ऐड करें। देखिए टिक्की भी कितनी अच्छी टेस्टी दिखने में ऐसी ही लग रही है। और साथ साथ ऑनियन ऑनियन मैंने उसमें नहीं दिखाया था, लेकिन मैंने साइड में काट के रखा हुआ था। इससे भी हमने गोल गोल इसी तरीके से शेप में काटनी है। एक अगर आप ज़्यादा टिक्की चाहते हो तो इसमें एक डबल टिक्की ऐड कर सकते हैं। साथ साथ अब इसमें हम थोड़ा सा ऊपर से चिली फ्लैग डालेंगे। अगर आप तीखा नहीं पसंद करते हैं तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो साथ साथ थोड़ा सा ऑर्गेनो ऑर्गेनो से टेस्ट दोगुनी हो जाती है। थोड़ा सा ऊपर से रेड रेड चिली सॉस या फिर केचप का भी आप यूज कर सकते हैं। साथ साथ अब हम इसमें ग्रीन चिली सॉस, अब ये हमारा बर्गर बिल्कुल बनके तैयार है। अब इसे आप अपने घर में आए मेहमान या फिर अपने खुद को खाने के रोज़ के शाम के स्नैक में भी रख सकते हैं। है ना, बिल्कुल बाज़ार जैसा टेस्टी बर्गर आप भी खाएं और साथ साथ अपने मेहमान दोस्त भाई जो है उसे भी खिला सकते हैं। Thank you for watching my channel, please like.